महादलितों की बसी बसाई बस्ती पर कुछ दबंग ब्रॉकर करना चाहते हैं कबजा थानेदार बार बार फोन कर घरवालों को जमीन खाली करने का देता है निर्देश घरवाले डटे हुए कि दो दशक से हम यहीं रहते हैं मर जाएंगे लेकिन जमीन खाली नहीं करेंगे मामला पूर्णिया के केहार थाना छेतरा अंतरगत गिर्जा चौक के पासका है जहां दो दसकों से जादा से तकरीबन 20 परिवार रहता है यह वो परिवार है जो भूमिहीन है वर्ष 2017 में सदर अनुमंडल पता धिकारी के द्वारा सेटेल्मेंट पॉलिसी के तहट दलित और महादलित को पांच-पांच धूर जमीन उसी जमीन पर देने का आदेश्ट मजिस्ट्रेट द्वारा पारित करवा दिया गया था गंभीर आरोप ये भी है कि केहार थाना से पुलिस बार-बार इन लोगों को फोन कर ये कहती है या आप लोग खाली करवा दे पिडित परिवारों ने पंकज निराला नाम के एक सक्स को ब्रॉकर बताते हुए इस जमीन पर कबज़ा करने का आरोप लगाया है साथी ये भी कहा है कि केहार थाना के पुलिस लगातार उन्हें फोन करके जमीन खाली करने की धमकी देते हैं और जबरन इस जमीन पर खाली करवाने का दबाव भी बना रहे है पिडित परिवार पुलिस अधिकशक विसाल सर्मा के समक्ष पहुचकर इनसाफ के गुहार कितना गार हमापे 25 गार है थाना क्या कड़ा है इसमें आप रोट पर गिचवाया शुकर का खोहर लगार भीचवाया फोटो खाली जमीन का यकनी हम रा जमीन को था है कि सरचो कठा जमीन यहां लेकर गोहां तक मेरा जमीन है खाली करो अब लोग कितना दभी उस जमीन पर लोते हैं हम लोगे हाथ समा तक 25 अदमीर वो क्या करता है जो यह जमीन आपको धंकी देता है खाली करने के लिए बरोकरी करता है अच्छा यह जमीन है किसका किसका जमीन है कटियार पर लमालिक रिजवान साहिब का अब लोगों को दादे नाम था बिसू नाम था आप क्या चाह रहे हैं हम लोग सरका जाएंगे मास हम लोग मर्मिक जाएंगे महीं पर रहेंगे हम कहीं मदेंगे